जंगल में दिखने वाले सबसे खूबसूरत और चंचल जीव हिरण को कौन नहीं जानता। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आइए आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको हिरण से जुड़ी हुई वे सभी रोचक और दिलचस्प बात बताएँ, जिनके बारे में शायद ही आपने पहले कभी पढ़ा हो और शायद ही कभी आपने कहीं देखा हो। जी हाँ, हिरण एक बहुत ही खूबसूरत जीव है, जिसको देख करके मन और आत्मा प्रसन्न हो जाती है। एक ऐसा जीव जो इंसान की भांति सामाजिक है और झुंड बना करके एक परिवार की तरह रहना पसंद करता है। पूरे विश्व भर में हिरण की कुल साठ से अधिक प्रजातियाँ पाई जाती है और पूरी दुनिया के अंदर दो महाद्वीप ऐसे हैं जहाँ हिरण की कोई प्रजाति नहीं पाई जाती, जिसमें ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका है। धरती पर पाए जाने वाले सभी स्तनधारी जीवों में हिरण की आँखें सबसे बड़ी होती हैं और वो बेहद खूबसूरत होती हैं। हिरण की आँखें उनके सिर के किनारों पर होती हैं, जिसे वो 310 डिग्री तक घुमाकर आसपास के दृश्य को बड़ी आसानी से देख सकता है। दिलचस्प बात यह है कि रात के अंधेरे में भी हिरण को सब कुछ साफ-साफ नज़र आता है। उनके सूंघने की शक्ति बहुत अधिक होती है, जिसकी मदद से ये दूर से ही शिकारियों का पता बड़ा आसानी से लगा लेते हैं। हिरण अपने पैर और खुरों पर स्थित ग्रंथियों से एक गंध उत्पन्न करते हैं, जिससे वे अपने निवास का पता बड़ी आसानी से लगा लेते हैं। मादा हिरण अपने बच्चों को झाड़ियों में छुपा करके रखती है तथा दिन भर में लगभग छः बार दूध पिलाने के लिए उनके पास आती हैं। नर हिरण के सर पर सींग पाए जाते हैं और उनके ये सींग इतने मजबूत होते हैं कि अगर अपने सींग से शेर के ऊपर प्रहार कर दे तो शेर की हड्डी तोड़ सकते हैं। हिरण पृथ्वी पर मौजूद एक ऐसा प्राणी है जो स्वच्छंद जीवन जीना चाहता है और बड़े-बड़े घास के मैदानों में रहना ज़्यादा पसंद करता है। आपको बता दूँ कि प्रत्येक हिरण के झुंडों का अपना एक क्षेत्र होता है जो लगभग 30 मील तक फैला हो सकता है। इंसानों की भांति हिरण भी एक सामाजिक प्राणी है जो झुंड में रह करके परिवार की भांति रहना पसंद करते हैं। हिरण आकार में बहुत छोटे और बहुत बड़े हो सकते हैं। इनकी ऊंचाई प्रजाति के अनुसार 12 इंच से लेकर के 7 फीट तक हो सकती है।
हिरणों की पुडू नामक प्रजाति में सबसे कम ऊंचाई वाले हिरण पाए जाते हैं। यह सिर्फ 12 से 17 इंच ऊंचे हो सकते हैं और इनका वज़न मात्र 9 किलोग्राम के आसपास पाया जाता है। भारत में सबसे छोटे हिरण की प्रजाति को माउस डियर कहा जाता है। हाल ही में इसे छत्तीसगढ़ में देखा गया था। इससे पहले इसे एक विदेशी नागरिक द्वारा सन 1905 में देखा गया था। माउस डियर बेहद ही शर्मीले प्रजाति के हिरण होते हैं और इनकी लंबाई बड़ी मुश्किल से 15 इंच के आसपास पाई जाती है। वहीं सबसे बड़ी हिरण की प्रजाति के बारे में बात करें तो इस प्रजाति को मूस कहा जाता है। इनकी ऊंचाई लगभग साढ़े छः फीट और वज़न लगभग 820 किलोग्राम तक हो सकता है। इससे पहले सबसे बड़ी हिरण प्रजाति आयरिस हुआ करती थी, जो ग्यारह हज़ार वर्ष पहले विलुप्त हो गई। इसके कंधे तक की ऊंचाई सात फीट और एंटलर को मिलाकर बारह फीट हुआ करती थी। हिरण एक ऐसा प्राणी है जो शुद्ध शाकाहारी भोजन पर विश्वास करता है। वे केवल वनस्पति खाते हैं। एक हिरण के आहार में घास, छोटी झाड़ियाँ और पत्तियाँ शामिल हो सकती हैं। प्रत्येक हिरण और प्रत्येक हिरण की प्रजातियों के पेट में चार कक्ष होते हैं जो उन्हें जुगाली करने में मदद करते हैं। यह आंशिक रूप से भोजन चबाने की प्रक्रिया है। इसे चबाकर रखना और फिर चबाना आसान है, जिससे उनका पाचन तंत्र ठीक रहता है। हिरण अपने उछलने की कला के कारण सबके लिए आकर्षण का केंद्र रहती है और इनकी एक छलांग की लंबाई और ऊंचाई लगभग दस फीट तक हो सकती है। हिरण के जीवन काल की बात की जाए तो हर प्रजाति का अपना अपना औसतन जीवन काल है, लेकिन फिर भी सामान्य तौर पर ये दस वर्ष से पच्चीस वर्ष तक बड़ी आसानी के साथ जीवित रह सकती है। हिरण की सुनने की क्षमता हम इंसानों से बहुत बेहतर होती है और ये आसानी से ध्वनि के स्रोत का पता लगा सकती है। यह माना जाता है कि इनके कान बेहद ही संवेदनशील होते हैं और ये आसानी से पता लगा सकते हैं कि आवाज़ किस ओर से आ रही है। हिरण के सूंघने की क्षमता मनुष्य से लगभग सौ गुना ज़्यादा होती है।
सर्दियों में हिरण कम सक्रिय होते हैं ताकि ऊर्जा की बचत की जा सके, क्योंकि इस दौरान भोजन कम उपलब्ध होता है। हिरण आराम करते समय पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के साथ खुद को उत्तर और दक्षिण दिशा में रखने की कोशिश करती हैं। रेड डियर प्रजाति के पुरुष हिरण मादा को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए अलग अलग प्रकार की ध्वनियों को निकालते हैं। हिरण के नवजात बच्चे में किसी प्रकार की कोई गंध नहीं होती, इसलिए ये शिकारियों से बचे रहते हैं। हिरण एक सामाजिक प्राणी है, ये झुंड बना करके रहना पसंद करते हैं और झुंड का नेतृत्व अक्सर नर द्वारा किया जाता है और इस प्रकार से हिरण मिलजुल करके अपना ताना बाना बुनते हैं और अपने जीवन को स्वच्छंद जीना पसंद करते हैं। अगर आपको पता हो कि हिरण के नाभि के अंदर कस्तूरी पाई जाती है, जो कि आसपास के इलाका में जहाँ जहाँ से हिरण गुजरता है वहाँ पर अपनी सुगंध बिखेरता है और अक्सर शिकारी उस कस्तूरी को निकालने के लिए हिरणों का शिकार भी करते हैं, जो कि एक कानूनी अपराध है। जीव, जंतु और वनस्पति ये सब इस संसार की अमूल्य धरोहर है। हम सबको मिलकर के इनकी रक्षा करनी चाहिए। सबको जीने का अधिकार है, सबको पनपने का अधिकार है। इसलिए जीवन के अंदर मानवीय मूल्यों को संजो करके हमें आगे बढ़ना चाहिए। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं समय समय पर इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए बनाता रहूँगा और आपके सहयोग से इस प्रकार की जानकारी आप सभी के बीच में लेकर के आता रहूँगा। आपने मेरी वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।